इस्राइल को पड़ा जटका लगा है नेतन याहू का गुरूर टूट गया है क्योंकि इस्राइल जिसे हमास और हिजबल्ला के खिलाप सबसे बड़ी दिवार कहता है उसको नसरल्ला के लड़ाकों ने जटके में खत्म कर दी हिजबल्ला का दावा है कि उसने इस्राइल के आईरन डूम को एक जटके में फोड़ दिया है नसरल्ला के लड़ाकों ने इस्राइल के आईरन डूम के दो सिस्टम तबाख कर दियें एक आईरन डूम की कीमत 100 मिलियन डूलर है हिंदुस्तान की करिंसी में बात करें तो करीब 800 करोड मतलब हिजबल्ला ने एक जटके में इसराइल के 1600 करोड रुपे तबाख कर दिये हिजबल्ला का कहना है कि उसने उत्तरे इसराइल के कबरी में उसकी बंबारी ने बड़ी तबाही मचाई यहीं पर आईरन डूम सिस्टम तैनाथ था यह बात पश्च्चमी मीडिया भी बता रहा है और इसकी चर्चा अमेरिका में भी हो रही है लेकिन इसराइल ने इस पर पूरी तरह से चुप़ी साथ रखी है हमास के रॉकट को रोकने वाला आईरन डूम इस वक्त संकट में हर हमले का मूत और जवाब देने की धमकी देने वाले नेतन याहु ने आईरन डूम पर हुए हमले पर अब तक कुछ नहीं बोला है हमास ने इसी मिजाइल डिफेंस सिस्टम से मार गिराता है साथ अक्तूबर को भी जब हमास ने करीब पांच हजार रॉकट से हमला किया तो आईरन डूम ने बड़ी तादाद में रॉकट मार गिराए था हजबुला जानता है के रॉकट इसराइल पर बेअसर साबित होते हैं इसलिए अब उसने एंटी टैंक मिजाइलों का साहारा लिया है वो तोप से भी गुलाबारी कर रहा है हजबुला लगातार इसराइल के लिए सरदर्द बना हुआ है पहले भी इसने एंटी टैंक मिजाइल सिस्टम से इसराइल के मरकावा टैंक को निशाना बनाए और अब उसके निशाने पर आयरन डूम सिस्टम आ गया है यसे से पहले जब जब फिलिस्तिनी संगठन हमास में रॉकट से हमला किया है आयरन डूम का सक्सेस रेट 95 प्रतिशत से उपर रहा है यानि हर 100 रॉकेट हमलों के बाद जब आयरन डूम की मिजाइल फायर की गए तो उसने 90 से ज़ादा रॉकेट को आस्मान में ही रोक दिया इसी वज़ा से इस एर डिफेंस सिस्टम को लेकर दुनिया में मांग बढ़ने लगी ये जलिंस्की की डिमांड लिस्ट में भी आ गया आयरन डूम 4 किलोमेटर से लेकर 70 किलोमेटर दूर से हो रहे हमलों को रोक सकता है ये मिजाइल को भी रोक सकता है ये रोकेट के हमले भी रोक सकता है और तोप के गोलों को भी रोक सकता है इसराइल की ये हालत देखकर कह सकते हैं कि इन हमलों को रोकने के लिए आयरन डूम फेल साबित हुआ है और इस्तमाल करने पर बहुत महंगा भी साबित होता है क्योंकि एक लाक रुपए की कीमत वाले रॉकेट या तूप के गोले को रोकने के लिए इस से दो मिजाइल फायर की जाती है जिनकी कीमत रेंज के हिसाब से 70 लाक से 1 करोड रुपए हो सकती है यानि एक रॉकेट जिसकी कीमत एक लाक रुपए भी नहीं उसको रोकने के लिए इस हत्यार की इतनी बड़ी कीमत हैरान करती है अब खुद आइरन डूम पर हमले ने बता दिया है कि नेतन याहू का कोई डिफेंस सिस्टम पुखता नहीं है दुनिया के सबसे बेहतरीन एर डिफेंस सिस्टम माने जाने वाले आइरन डूम पर अटाक के खबर में इसराइल को 440 वोल्ट का करंट लगा दिया है ये नेतन याहू के लिए भी बहुत बड़ा जटका है लेकिन सवाल है कि अब नेतन याहू इन हमलों का जवाब कैसे देंगे इस बुल्ला के धमाके के बाद दो लोग बहुत ज़्यादा टेंचिन में है गाजा और इसराइल की बीच चल रहे युद्ध ने पूरे पश्चिम एशिया को तीसरे विश्री युद्ध के एपिसेंटर में तबदील कर दिया है और इसकी वज़ा से दो ताकतें सबसे ज्यादा फेक्टर में डूबी हुई है पहले हैं इसराइल की प्रधान मंत्री बिन्यमिन नेतन याहू और दूसरे हैं अमेरिका के राश्ट्रपती जो बाइडन दोनों की टेंशन का मीटर लगातार रेड लाइन को पार करता जा रहा है इस तस्वीर को लेकर खौफ बहुत ज्यादा है हमास से धाई महीने से जारी जंग और हिजबुल्ला के बढ़ते हमलों के बीच अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉइड ऑस्टेन इसराइल पहुंच गए यहां उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि इस जंग में अमेरिका इसराइल के साथ है हालकि उन्होंने इस पर कुछ भी नहीं कहा कि अगर हिजबुल्ला के तरफ से हमले तेज हुए तब भी वो इसराइल का साथ देंगे भी तो इसराइल के साथ देंगे इन्होंने इन्होंने एक तरफ हमास गाजा पट्टे में इसराइली सेना को कड़ी टक्कर दे रहा है दूसरी तरफ लिबनान बॉर्डर पर हिजबुल्ला लगातार फाइरिंग कर रहा है ऐसे में सवाल है कि इसराइल के लिए अगला खत्रा कौन सा आने वाला है ये बात नेतन याहु अच्छी तरह से जानते हैं कि इस जंग में अमेरिका से भले ही उसको मदद मिल जा लेकिन युद तो उसे खुद लड़ना होगा मोर्चे पर उसके ही सेनिकों को तैनात होना होगा इसलिए हिजबुल्ला की तरफ से हमले तेज होने के बाद नेतन याहु ने अपना वार्ट ट्राइंगल तयार कर लिया है नेतन याहु के वार्ट ट्राइंगल में सबसे बड़ा कोना गाजा में हमास का पूरी तरह खात्मा है नेतन याहु के वार्ट ट्राइंगल में दूसरा बड़ा कोना लिबनान में हिजबल्ला का अंत है जबकि नेतन याहू के वार ट्राइंगल का तीसरा सबसे खतरनाक कोना है सीरिया जहां पर इसराइल की एर फॉर्स ने हमले तेज कर दिये हैं ये तीनों जगा या देश इसराइल के बॉर्डर से लगे हुए हैं और इसराइल इन्हें अपने खिलाप सबसे बड़ा खतरा मानता है यही वज़ा है कि इसराइल साल के बारा महीने महीने के तीस तिन और दिन के चौबीस घंटे युद्ध के मोड में रहता है उसकी सेनाएं हमेशा एक्टिव रहती हैं दुश्मनों को लेकर हमेशा चौकन ना रहती है अपने आस्मान को सुरक्षित रखने के लिए अभी इसराइल के पास चार लेयर में डिफेंस सिस्टम है पहला है आयरन डॉम जो रॉकेट और विमानों को 70 किलोमेटर के दायरे में रोक सकता है मिड सेग्मेंट में दूसरा है डिविड सिलिंग सिस्टम जो धाय सो किलोमेटर की रेंज तक मिजाईल या विमान का दुश्मन बन जाता है एरो टू एर डिफेंस सिस्टम इसकी रेंज भी धाय सो किलोमेटर तक है लेकिन ये डिविड स्लिंग के मुकाबले में ज्यादा उंचाए पर जाकर आस्मानी टागेट को मार गिरा सकता है और चौता है एरो त्री जो ठाई किलोमेटर से भी आगे के टागेट को खत्म करता है और अब यही एर डिफेंस सिस्टम इसराइल का बिलिस्टिक मिजाईल को मार गिराने वाली गैरेंटी बन चुका है अपने चार लेर डिफेंस के चलते ही नेतन याहू का जोश हमेशा हाई होता है वो अपने दुश्मनों को जवाबी अंजाम बुगतने की धमकी देते हैं गाजा में भी यही हुआ 7 अक्चुबर को अटैक के बाद से गाजा पर इसराइल का हमला जारी है युद कान कब होगा ये फिलहाल कोई नहीं जानता लेकिन जैसे जैसे युद लंबा खिचता जाएगा मौत के आंकड़े भी बढ़ते जाएंगी बर्बादी भी बढ़ती जाएगी फिलिस्तीन के स्वास्त मंत्राले की माने तो युद में अब तक 19,400 फिलिस्तीनियों की मौत हो चुकी है दूसरी तरफ इसराइल के 139 सेनिकों की जान चली गई है बर्बादी और तबाही के ये आंकड़े तब है जब इसराइल फिलहाल एक मोर्चे पर जंग लड़ रहा है अगर हिजबुल्ला से भी आरपार की लड़ाई हुई और इसराइल को दो मोर्चों पर लड़ाई लड़नी पड़ी तो ये तैह है के बर्बादी और तबाही गाजा में हो रहे युद्ध से कहीं ज्यादा होगी कर दो कर दो कर दो